Hello everyone, welcome back to my channel. मैं Neelam आपके साथ। और फ्रेंड, आप सब कैसे हो? उम्मीद करती हूँ कि सब लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। हम भी बहुत अच्छे हैं। और आजकल तो मेरे यहाँ तो बहुत अच्छा मौसम हो गया है, सुबह सुबह ही धूप निकल जाती है और बहुत अच्छी धूप निकलती है। और आप सबके यहाँ मौसम कैसा है तो कमेंट्स में मुझे बताइएगा। तो चलिए, आज की जो मैं video मैं शेयर कर रही हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग video है, जो कि विंटर के लिए, विंटर में आप जिन चीज़ों को यूज़ करते हैं जो हमारी हेल्थ के लिए अच्छी होती है, और उन चीज़ों को मैं शेयर कर रही हूँ इस video में जो कि मैं फॉलो करती हूँ। चलिए video स्टार्ट करती हूँ मैं सुबह के नाश्ते से। तो मैंने एक सॉफ्ट सा डो लगाया, उसके बाद मैंने कुछ आलू उबाल के साइड में रख लिए हैं और मटर मेरी गैस पे उबल रही है। तो हल्का सा नमक डाल के मैंने गैस पे रख दी है मटर उबलने के लिए। तो मैं बना रही हूँ बहुत ही Tasty kachori, तो आप भी इसको ट्राई कर सकते हैं, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। और सर्दियों में आलू के साथ कचौड़ी, वो भी मटर वाली ना मिले तो यार बेकार है, सर्दियों में मटर की कचौरी ना बने तो। तो मटर मेरे पास थोड़ी कम थी तो मैंने देखिए थोड़ी सी थी तो फिर मैंने इसमें आलू ऐड कर दिए, लेकिन मटर की बनाओ ना तो और ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। दोनों को मैंने इससे पटेटो मैशर से मैश कर लिया है। चलो तड़का लगा लेते हैं इसमें। तो मैंने जीरा डाल दिया और लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट भी ऐड कर दिया है उसी में। जब वो भुन गया तो थोड़ी सी प्याज डाल दी, थोड़े से नॉर्मल मसाले, गरम मसाला ज़रूर डालना इसमें, और थोड़ा सा अमचूर भी डाल देना, हल्का सा बस, या नहीं तो चाट मसाला डाल देना। उसके बाद मैंने स्टफिंग को भी अच्छे से भून लिया है, आलू को और मटर को। बस इस तरह से तैयार हो गई और बहुत ही अच्छी कचौड़ी बन के हमारी तैयार हो जाएगी। तो देखिए सारी कचौरी कितनी फूल फूल के आ गई हैं और ये खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं। तो चलिए आप भी ट्राई कीजिएगा। तो चलिए मैं नेक्स्ट शेयर कर रही हूँ ये रसगुल्ले की तरह दिखने वाला आंवले का मुरब्बा। तो इसको जब हमें पता है कि ये हमारे लिए healthy कितना है, कितनी बीमारियों को ख़त्म करता है, कितना फ़ायदेमंद है, तो क्यों ना हम इसका मुरब्बा बना के रख लें पूरी साल के लिए, जो कि बहुत ही परफेक्ट होता है, बहुत ही हमारे लिए healthy होता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। पहले जो ख़राब amla है उनको अलग कर देंगे और इस आंवले को फोग वाली स्पून से वो 20 से 25 बार अच्छे से छेद कर लेंगे। इतना छेद करें कि आप जब इसको निचोड़ें तो इसमें से मतलब थोड़ा सा रस निकलना चाहिए, तो आपका मतलब एकदम परफेक्ट इसका मतलब हो गया है। तो देखिए इस तरह से जब आप कर लेंगे तो मैंने गैस पे पानी रख दिया है और सारे में से इतना जूस निकल गया है। आप इससे मेहंदी वगैरह घोल के लगा सकते हैं। तो ये डाल दिया मैंने फिटकरी का पानी, पानी में उबाल आ गया, गैस मैंने बंद कर दी है। जैसे ही उबाल आएगा वैसे ही गैस बंद कर दीजिए और इसको आधे घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देना। उसके बाद इसको 2-3 बार पानी से अच्छे से धो लेना। इस प्रोसेस से बनाएंगे एकदम परफेक्ट बनेगा, कभी भी पूरी साल आपका amla ख़राब नहीं होगा। उसके बाद देखिए मैंने साफ कढ़ाई में निकाल लिया है। फिर थोड़ा सा निचोड़ के जितना amla है उतना ही मैंने इसमें चीनी ऐड कर दी है।
दो ग्लास पानी भी ऐड कर दिया है और सात आठ इलायची, लौंग, इसमें आप काली मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद इसको पकने दीजिए अच्छे से और देखिए कितना सॉफ्ट और रस भरा आंवला हमारा बन के तैयार हो गया है।
तो जैसे हम डेली खाने के लिए मैं छोटे बर्तन में निकाल लेती हूँ और बाकी जो है वो स्टील के डब्बे में भर के रख दिया है। आंवले का जो मुरब्बा है वो कांच में या स्टील में होना चाहिए और स्पून नहीं डाल के रखना। बस जब आप निकालो तब उसमें स्पून डालो, उसके बाद स्पून उसमें डाल के मत रखना। मेरे ही बहुत क्लोज हैं तो उन्होंने क्या किया, आंवले का मुरब्बा लोहे की कढ़ाई में बना दिया था। तो इसीलिए मैं जो मेरी video देख रहा है तो इसलिए मैं बता रही हूँ, कभी भी आंवले के मुरब्बे को लोहे की कढ़ाई में नहीं बनाना चाहिए। आंवला एकदम काला हो गया और कढ़ाई बिल्कुल साफ हो गई, तो उस तरह से आप लोग मत कीजिएगा। वैसे आप <laughs> बहुत समझदार हैं सब लोग, पर लेकिन कभी-कभी ना हम गलती हो जाती है और उससे भी पता नहीं कैसे गलती हो गई, पर वो भी बहुत अच्छे से बना लेती है, पर लेकिन कभी-कभी हो जाता है, गलतियाँ हो जाती हैं। हम लोग छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं, बस उनका हम ध्यान रखेंगे ना तो चीज़ें हमारी एकदम सही चलती हैं। जैसे कि हम मटर को जब हमने यूज़ किया, तभी मैं क्यों कहती हूँ कि छोटे पैकेट बड़े पैकेट बनाओ, क्योंकि अब हमें जैसे चावल बनाने हैं तो कई बार हम क्या करते हैं, चावल में थोड़े से मटर डाल दो तो अच्छे लगते हैं। अब हमें थोड़ी सी मटर चाहिए, पूरा पैकेट हम निकालेंगे, बड़ा सा पैकेट बना के रख दिए फ्रिज में, तो वो चीज़ें मत करना। मतलब नमकीन का पैकेट होता है, नमकी नमक का पैकेट होता है, कोई काजू बादाम कोई भी आपके पास
तो फ्रेंड्स इस video में मैं यही बताने की कोशिश कर रही हूँ कि आप ये जो सीज़न होता है इसमें अपनी चीज़ों को प्रिजर्व कर सकते हैं पूरी साल के लिए। तो मेरी डेली video नहीं आती है, पर आप मेरी शॉर्ट video देखिए, डेली मैं अपना उसमें आप शेयर करती हूँ, जो चीज़ भी मैं प्रिजर्व करती हूँ या कोई रेसिपी करनी होती है तो मैं उसमें शॉर्ट में डालती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, आप मटर को मैंने कैसे किया उसमें मैंने शॉर्ट में डाला है, कैसे मैंने आप उसको पैक कर सकते हो मटर को, उसको कैसे सील करना है, तो वो चीज़ भी मैंने आप उसमें शेयर की है। ऐसा करके ना हम चीज़ों को मतलब एक तो हमें बिल्कुल परफेक्ट चीज़ें मिल जाती हैं, सही चीज़ें, healthy चीज़ें मिल जाती हैं और सस्ती भी पड़ जाती हैं। तो चलिए और क्या चाहिए, तो थोड़ी सी मेहनत करने में क्या जाता है जब हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ये healthy हैं टिप्स।
स्मार्टनेस नजर आती है कि हाँ देखिए हमने ये चीज कर ली, तो एक अलग ही अपने आप को एक स्मार्ट <laughs> लगते हैं, हमने कितना स्मार्ट काम कर दिया। एंड करती हूँ और आज की video में बस इतना ही, और फिर मिलते हैं नई इंटरेस्टिंग video के साथ। तो ओके, बाय बाय।